हजारों लोग सुसाइड करके मर रहे हैं, उनकी बात छोड़े और यहाँ आकर कह रहे 371 371 को निकाल दिया।
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने शनिवार को कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के अनुच्छेद 371 के गलत उल्लेख को लेकर कांग्रेस पर तीखा हमला बोला। इससे पहले दिन में कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने राजस्थान के चुरू में एक चुनावी रैली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आर्टिकल 370 को लेकर कड़ी आलोचना की थी। खड़गे ने कहा कि कल पीएम मोदी ने राजस्थान के चुरू में एक रैली को संबोधित किया। किसानों से जुड़े बहुत सारे मुद्दे हैं। किसान पीड़ित हैं और उनमें से हजारों आत्महत्या कर चुके हैं। उनके मुद्दों पर बोलने के बजाय प्रधानमंत्री ने कहा कि उन्होंने 371 हटा दिया है। यहाँ के लोगों का इससे क्या लेना देना है। एक ट्विटर पोस्ट में गृह मंत्री अमित शाह ने खड़गे पर तंज कसा। शाह ने कहा, जिन्होंने अनुच्छेद 370 के बजाय 371 कहा था, कांग्रेस पार्टी से ऐसी गलतियां करने की उम्मीद थी। उन्होंने आगे कहा कि कांग्रेस को ये नहीं पता कि राजस्थान के कई वीर सपूतों ने कश्मीर में शांति और सुरक्षा के लिए अपने प्राणों की आहुति दी। शाह ने आगे कहा कि लेकिन ये केवल कांग्रेस नेताओं की गलती नहीं है। भारत के विचार को न समझ पाने के लिए अधिकतर कांग्रेस पार्टी की इटालियन संस्कृति ही दोषी है। कुछ समय पहले कांग्रेस सांसद एंटो एंटनी द्वारा पुलवामा हमले को लेकर दिए गए एक बयान पर भाजपा भी भड़क गई। उन्होंने कहा कि एंटनी पर राजद्रोह का आरोप लगाया जाना चाहिए।
के आतंकवादी मारे गए थे।
एक संवाददाता सम्मेलन में दावा किया गया कि 2019 में हुए पुलवामा हमले में पाकिस्तान की कोई संलिप्तता नहीं थी। एंटनी ने केंद्र सरकार पर निशाना साधते हुए पूछा कि क्या उन्होंने उन जवानों के बलिदान का फायदा उठाकर पिछला चुनाव नहीं जीता जो देश की रक्षा करते हुए कठिन हालात वाले क्षेत्र में तैनात थे। एंटनी पथनमथिट्टा लोकसभा सीट से कांग्रेस के उम्मीदवार हैं। वो 2014 से इस सीट का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। 14 फरवरी 2019 को jammu kashmir के श्रीनगर जम्मू नेशनल हाईवे पर पुलवामा में आतंकियों ने सीआरपीएफ के काफिले को निशाना बनाया था, जिसमें करीब 40 जवानों की मौत हुई। इस हमले से पाकिस्तान से जुड़े आतंकी संगठन जैश ए मोहम्मद का नाम भी सामने आया। और कुछ समय पहले ही सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद जो एसबीआई ने चुनाव आयोग को चुनावी बॉन्ड की जानकारी दी थी, इसके बाद राजनीतिक दलों को मिले चंदे को लेकर तरह-तरह के सवाल उठे। भाजपा को पुलवामा अटैक के बाद पाकिस्तानी कंपनी से चंदा भी मिला। कई नेताओं और सोशल मीडिया यूजर्स ने बताया, द हब पावर कंपनी नाम की पाकिस्तानी कंपनी ने 2019 में लोकसभा चुनाव के दौरान भाजपा को पचानवे लाख रुपए दान दिए। समाजवादी पार्टी ने भी ट्विटर पर पोस्ट कर यह दावा किया। सपा ने पोस्ट किया, पाकिस्तानी कंपनी हब पावर कंपनी ने लोकसभा चुनाव 2019 के समय बीजेपी को पिचानवे लाख रुपए चंदा दिया। इसी समय पुलवामा में भी हमारे जवानों की हत्या हुई। बीजेपी जैसी देशद्रोही पार्टी आज तक नहीं देखी मैंने। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने अब खड़गे की टिप्पणी को लेकर टिपिकल कांग्रेस माइंडसेट बता दिया। नड्डा ने पोस्ट में लिखा, एक और दिन कांग्रेस का एक और रत्न। खड़गे जी उस विशिष्ट कांग्रेसी मानसिकता को प्रदर्शित करते हैं जो चाहती थी कि jammu kashmir शेष भारत से कटा रहे। उन्हें ये भी नहीं पता था कि जिस अनुच्छेद की बात हो रही है वो अनुच्छेद 370 है, 371 नहीं। खैर, इस 370 और 71 के बीच में इस तरह की टिप्पणी देश की राजनीति को किस तरह से दर्शाती है, आपको क्या लगता है? आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। बाकी देश दुनिया की खबरों के लिए जुड़े रहिए Jansatta के साथ। शुक्रिया।